जय श्री राम। आज हम बनाने जा रहे हैं यहाँ पर गाजर की बर्फ़ी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ढाई किलो गाजर ली है। उनको अच्छे से रगड़ के गर्म पानी से धो लिया है, आगे पीछे से डंठल निकाल लिए हैं और जो गाजर पे रुए होते हैं सिर्फ मैंने उनको ही हल्के हाथ से उतारा है। और यहाँ पर गाजर को ऐसे कट करके दो सीटी आने तक हम कुकर में बंद करके उबाल लेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमारी गाजर उबल चुकी है। मैंने दो सीटी आने पर गैस फ्लेम को ऑफ कर दिया था और कुकर को खोल लिया है। अब इसको चम्मच की सहायता से इस तरह से हल्का सा दबा कर देखेंगे हमारी गाजर अच्छे से उबल चुकी है। अब हम इसको कढ़ाई को गैस के ऊपर रखकर सारी गाजर कढ़ाई में निकाल लेंगे और इस तरह से मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे इनको। धीरे धीरे से आप किसी भी चीज़ से इनको अच्छे से मैश कर लें, बस गाजर को मोटी मोटी ना रहने दें। ये बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी गाजर की बर्फ़ी इस तरह से तैयार हो जाती है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारी गाजर इस तरह से मैश हो चुकी है। अब हम इनको इस तरह से चम्मच की सहायता से चला चला करके इनका सारा पानी सुखा लेंगे। जैसे ही पानी सूखे, मैंने इसमें डाला है दो किलो गाजर में एक किलो खोया। और खोया अगर आपके पास ज़्यादा टाइट है तो उसको आप इस तरह से कद्दूकस करके डाल लें, सॉफ्ट है तो आप सीधा खोया ऐसे ही डाल लें। अब खोए को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे हम। अब देख रहे हैं खोया मेल्ट होने लग गया है। इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे, हम बीच में छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो हमारी गाजर सारी नीचे लग जाएंगी और गाजर की बर्फ़ी का टेस्ट बहुत ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर देख रहे हैं खोया अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसको हम तब तक चलाते रहेंगे तब तक ये कलर ज़्यादा इसमें रेड रेड या डार्क ना हो जाए, यानी कि गाजर का कलर हमें ना दिखने लगे। अब हम यहाँ पर डालेंगे इसके अंदर घी। 300 ग्राम घी डाल लिया और 600 ग्राम यहाँ पर चीनी डाल ली। अब हम इनको अच्छे से इसमें मिक्स होने के लिए ऐसे चलाते रहेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारा गाजर का ये हलवा भी बनाकर खा सकते हैं इस तरीके से। और इनको हम अच्छे से और पका लेंगे ताकि सारा इसका पानी अच्छे से भाप में उड़ जाए तो वो गाजर की बर्फ़ी बन जाएंगी। इस तरीके से परात में हम देसी घी को ग्रीस कर लेंगे और इसको इसमें जमाने के लिए बर्फ़ी ऐसे निकाल करके फैला लेंगे। इसको एक बराबर लेयर में ही हम फैला लेंगे और इसके ऊपर आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं और इसको एक से दो घंटे के लिए हम जमने के लिए रख देंगे। आप देख रहे हैं ये बिल्कुल यहाँ पर जम चुकी है और अब हम इनको किसी भी शेप में आप यहाँ पर बर्फ़ी को कट कर सकते हैं। इस तरीके से हमारी गाजर की बर्फ़ी तैयार हो जाती है। आप अगर चाहो तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, किशमिश भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो इसमें डाल सकते हैं ड्राई फ्रूट्स।
अब ये जम कर के तैयार हो गई। हमने बर्फ़ी को कट कर लिया और इस तरीके से निकाल ली। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिए। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे जाके आप सभी मुझे फॉलो ज़रूर करें। आप सभी का धन्यवाद। जय श्री राम।